हेलो गाइस, तो आज हम बना रहे हैं सब्जियों के राजा आलू की सब्ज़ी और हम इसे बगैर टमाटर के बनाएंगे और टेस्टी चटपटी सी सब्ज़ी बना के तैयार करेंगे। चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो अब इसमें लिया है मैंने करीब डेढ़ चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच से थोड़ी सी कम हल्दी पाउडर और एक चम्मच ले रहे हैं धनिया पाउडर। स्वाद के अनुसार लें नमक। नमक मैंने एक चम्मच लिया है, आप स्वाद के अनुसार लें। थोड़ा पानी डाल के एक पेस्ट बना लेते हैं इस तरह से। थोड़ा सा और पानी डाल देते हैं इसके अंदर। तो आप देख सकते हैं इस तरह का एक पेस्ट बन के तैयार हो चुका है। अब इसे साइड में रख देते हैं और अब ले लेते हैं एक कढ़ाई और इसके अंदर डाल देते हैं। मैंने डाला है सरसों का तेल, आप इसकी जगह रिफाइंड भी ले सकते हैं या फिर कोई भी cooking ऑयल ले सकते हैं। और अब ले रही हूँ एक चम्मच से थोड़ा सा कम जीरा, दस से बारह लहसुन की कलियों को मैंने कूट के लिया है, दो से तीन मैंने हरी मिर्च ली है बारीक कट करके। और अब मैंने दो प्याज ली हैं मीडियम साइज़ की, इनको भी बारीक कट करके लिया है। थोड़ा सा हिला के पका लेते हैं, हल्का सा पिंक कलर होने तक या प्याज सॉफ्ट होने तक हम इसे पकाते हैं। और अब इसमें डाल देते हैं जो मैंने मसाले का पेस्ट बना के तैयार किया था, उसे डाल दिया है मैंने। थोड़ा सा पानी डाल देते करीब दो चम्मच उसी बाउल में और फिर सब्जी के अंदर डाल देते हैं। इससे मसाला वेस्ट नहीं जाएगा। मिक्स कर देते हैं ढक के करीब इसे दो से तीन मिनट के लिए पका लेते हैं या तब तक पका लेते हैं मसाले से ऑयल अलग ना हो जाए तब तक। तो आप देख सकते हैं दो से तीन मिनट हो चुकी हैं और ये देखिए मसाले से ऑयल बिल्कुल अलग हो चुका है। अब ये देखिए मैंने ली है मेथी, आप इसकी जगह सूखी कस्तूरी मेथी ले सकते हैं। मैंने ये हरी फ्रेश मेथी ली है, आजकल बाज़ार में मेथी भरपूर मात्रा में मिलती है, तो थोड़ी सी मैं इसमें कट करके डाल देती हूँ। ये देखिए इस तरह के बारीक बारीक कट करके डाल दी है। आलू की सब्ज़ी में मेथी का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा, तो ये मैंने थोड़ी सी मेथी डाली है। इसे मिक्स कर देते हैं हिला के इसी तरह से, मतलब खुला इसे एक से दो मिनट के लिए पका लेते हैं, हम इसे ढकेंगे नहीं। और अब इसके अंदर डालेंगे हम आलू। तो ये देखिए अब इसमें आलू डाल देते हैं।
और आलू डालते हुए कैमरा बंद हो गया था। और अब इसमें करीब तीन गिलास पानी डाल रही हूँ मैं। और ग्राम्स में लें तो ये सात सौ से आठ सौ ग्राम पानी होगा। और आलू करीब चार सौ ग्राम है। आप पानी अपने हिसाब से ले लें, अगर ज़्यादा ग्रेवी खानी है, ज़्यादा tariedar sabji खानी है तो आप ज़्यादा पानी लें, अगर कम tariedar sabji खानी है तो कम पानी ले लें। ढक के हम इसे पका लेते हैं। करीब सात मिनट के बाद में इसे एक बार चेक कर लेते हैं। अगर आलू पके हुए हैं तो ठीक है, अगर नहीं पके हैं तो हम इसे एक से दो मिनट के लिए और बॉईल कर लेंगे। ये थोड़ा सा गर्म है, आलू बिल्कुल अच्छे से पक चुके हैं, हंड्रेड परसेंट कुक हो चुके हैं। इसे मिक्स कर देते हैं। अब इसमें टमाटर की जगह ले रहे हैं हम एक चम्मच से थोड़ा सा कम अमचूरन पाउडर और एक चौथाई चम्मच लिया है मैंने गरम मसाला। आप इसकी जगह कोई भी गरम मसाला लें। इसे मिक्स कर दें। और अब इसमें इसे एक बार मैंने ढक दिया इसी तरह से। और अब डाल दिया मैंने इसमें थोड़ा सा हरा धनिया। हरा धनिया का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और ये देखिए सब्ज़ी बिल्कुल बन के तैयार हो चुकी है। आप इस सब्ज़ी को किसी के साथ भी खा सकते हैं, रोटी के साथ, चावल के साथ, किसी के साथ भी खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है।